राकी सावन्द को भला कौन नहीं जानता? और जो नहीं जानता होगा, उन्हें पिछले दिनों उनके पती संखोए वबाल के बाद जान लिया होगा. राकिसावन्द में इसी महिने अपने पती पर गंभीर आरोप लगाने के बाद जेल भिजवा दिया था और पिर अपने पती की कर्टूतों को मीडिया के सामने लाने लगी थी राकिसावन्द का हर दिन रोते वे कोई न कोई वीडियो सामने आता ही रहता है लेकिन इस बार जो वीडियो आया है उसमें वो हसी हुई, मुस्कुराती हुई और एक शख司 का हाथ थामे नजर आ रही है राकी-सावन का हाल ही में एक वीडियो सामने आया है और वो इस वीडियो में फुब्सूरत सी ड्रेस पहने नजर आ रही है उनके साथ एक शखस भी नजर आ रहा है जिसने उनका हाथ पकड़ा हुआ है राकी सावन से जब पैपराजी पूछते हैं कि क्या कुछ आने वाला है तो राकी कहती है कि हाँ एक गाना आने वाला है तो उनके साथ खड़ा शखस कहता है कि पहले तो हमने लोगों को बहुत नचाया था लेकिन इस बार रुलाएंगे इसके बाद राकी कहती है कि वो अभी दुलहन भी बनेंगी फिर वो कहने लग जाती है कि दुलहन यहां है और दुलहा जेल में है यह कहकर वो हसने लग जाती है राकी सावन्द हाली में अपने पती आदिल के घर मैसूर पहुची और वहां जाकर उन्हें जो सच्चाई पता चली वो जानकर काफी हैरान रहे गई उन्होंने बताया कि उनका पती एक मामूरी सा ड्राइवर है यही नहीं राकी सावन्द ने ये भी बताया कि आदिल खान के सिर पर बाल नहीं है राकी सावन्द के साथ उनकी हाल ही में बेस्ट फ्रेंड बनी शरलिंचोपड़ा भी पहुची थी दोनों ने मिलकर आदिल खान की तहकीकात की तो सारा सच सामने आ गया देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें